बड़ा निक लागेला बलम जी के बोलिया, जब से लियाइल बारा अपना घरे डोलिया। अक्षरा सिंह इस गाने को गाना शुरू करती है और भीड़ इतनी ज्यादा बेकाबू हो जाती है कि अक्षरा सिंह के ऊपर जूते चप्पल और बोतलों की बरसात हो जाती है और उसके बाद बवाल हो जाता है। अक्षरा सिंह के स्टेज शो में इतना बवाल हो जाता है, परफॉर्मेंस के बीच में इतना बवाल हो जाता है कि अक्षरा सिंह स्टेज छोड़ करके चली जाती हैं और फिर पुलिस को लाठी चार्ज करना पड़ता है लोगों को शांत कराने के लिए, वहां से भीड़ को हटाने के लिए पुलिस को लाठी चार्ज करना पड़ता है। अब ये पूरी कहानी कहां की है और कहां बवाल हो गया, कैसे बवाल हो गया, इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बात करेंगे और आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे है विशाल। और अब आइए अक्षरा सिंह के उस स्टेज शो पर जिसके जिसमें बवाल हो गया। अक्षरा सिंह आजमगढ़ महोत्सव में परफॉर्म करने के लिए पहुंची थी। आजमगढ़ महोत्सव का अंतिम जो प्रोग्राम था वो भोजपुरी की सुपरस्टार कहे जाने वाली या फिर शेरनी कहे जाने वाली एक्ट्रेस अक्षरा सिंह का था। अक्षरा सिंह वहां पर अपना गाना गाना शुरू करती हैं, डांस करना शुरू करती हैं और उसके बाद भीड़ इतनी ज्यादा बेकाबू होने लगती है कि अक्षरा सिंह के स्टेज शो के दौरान जब अक्षरा सिंह गाना गा रही होती हैं और डांस कर रही होती हैं, उनके ऊपर जूता चप्पल और बोतलों की बरसात हो जाती है। अक्षरा सिंह आजमगढ़ के स्टेज शो में, आजमगढ़ महोत्सव के स्टेज शो पर परफॉर्म करना शुरू करती है, गाना जस्ट गुनगुनाना शुरू करती है और उसके बाद भीड़ से कुछ लोग जो हैं वो अक्षरा सिंह का नाम लेकर के हूटिंग करना शुरू करते हैं। अब हूटिंग को आप जानते ही हैं कि जैसे आईपीएल के समय में हार्दिक पांड्या के खिलाफ हूटिंग हो रही थी, वैसे ही अक्षरा सिंह के खिलाफ हूटिंग होना शुरू होती है और उसके बाद धीरे धीरे भीड़ इतनी ज्यादा बेकाबू होने लगती है कि अक्षरा सिंह के स्टेज शो के दौरान, परफॉर्मेंस के दौरान वहां पर भीड़ जो है वो जूता चप्पल तक फेंकना शुरू कर देती है। पुलिस लगातार प्रयास कर रही थी कि सब कुछ ठीक हो जाए, सब कुछ शांत हो जाए, भीड़ पर नियंत्रण कर लिया जाए, लेकिन जब भीड़ उपद्रव करना शुरू करती है तब पुलिस के बर्दाश्त के बाहर हो जाती है, पुलिस के लगाम के बाहर हो जाती है और सीधा अक्षरा सिंह के स्टेज पर जूते चप्पल फेंके जाने लगते हैं, खाली बोतलें फेंकी जाने लगती है पानी की। और उसके बाद अक्षरा सिंह इन सब चीजों से परेशान हो जाती हैं। पहले तो बार-बार अपील करती हैं स्टेज पर खड़ा होकर के कि आप लोग ऐसा मत कीजिए, लेकिन उसके बाद भी जब भीड़ नहीं रुकता है तो अक्षरा सिंह बीच में ही स्टेज छोड़ करके चली जाती हैं। उसके बाद पुलिस जो है उपद्रव को शांत कराने के लिए, लोगों को शांत कराने के लिए वो लाठी चार्ज करना शुरू करती है और बल प्रयोग करती है और उसके बाद कई लोगों पर जबरदस्त लाठियां बरसाई जाती है।
लोगों को तितर बितर कर दिया जाता है, भीड़ पूरा वहां से फट जाता है। और उसके कुछ देर बाद फिर अक्षरा सिंह स्टेज पर आती हैं, फिर से अपना परफॉर्मेंस देना शुरू करती हैं, फिर से अपना नाचना और गाना शुरू करती हैं और फिर जो है लोग उनको देखना शुरू करते हैं। आजमगढ़ के इस महोत्सव में लगभग बीस हजार लोग अक्षरा सिंह को देखने के लिए पहुंचे थे और उसी में से कुछ लोग थे जो अक्षरा सिंह का नाम लेकर के हूटिंग करना शुरू किए और हूटिंग करते करते पीछे से भीड़ इतनी ज्यादा आगे बढ़ने लगी और ठेलम ठेला ठेलम ठेल होने लगा कि लोग जो है स्टेज की तरफ बढ़ने लगे और पुलिस बार बार नियंत्रण स्थापित करने का प्रयास कर रही थी और इसी बीच भगदड़ हो गया और जमकर के बवाल होने लगा और स्टेज पर जूते चप्पल फेंके जाने लगे, जिससे अक्षरा सिंह नाराज हो गई और नाराज होकर के स्टेज को छोड़ करके वो कुछ समय के लिए गायब हो गई, चली गई। और उसके बाद पुलिस जो है वहां पर मामले को शांत कराने के लिए, भीड़ को शांत कराने के लिए, क्योंकि अक्षरा सिंह जैसे ही स्टेज छोड़ करके जाती हैं वहां अन्य लोग जो शांत थे, खड़ा होकर के प्रोग्राम देख रहे थे, वो लोग भी भगदड़ करना शुरू कर देते हैं, उपद्रव मचाना शुरू कर देते हैं और तब पुलिस जो है लाठी चार्ज करना शुरू करती है और कई लोगों को बहुत बुरी तरीके से पीटा जाता है और तब जाके पूरा मामला शांत होता है। लगभग आधा घंटा ये सब चलता है और उसके बाद जाकर के अक्षरा सिंह फिर स्टेज पर आती हैं, स्टेज पर आकर के परफॉर्मेंस देती हैं और फिर नाचती और गाती हैं। अब आप समझिए कि अक्षरा सिंह के स्टेज शो में बवाल ये पहली बार नहीं है, इससे पहले भी कई जगह पर हो चुके हैं, जौनपुर में हो चुका है और कई जगहों पर हम देख चुके हैं कि अक्षरा सिंह जब भी स्टेज शो करने जाती है तो कुछ ना कुछ बखेरा खड़ा हो जाता है, कभी पब्लिक पागल हो जाती है, कभी अक्षरा सिंह खुद गुस्से में आकर के माइक फेंक करके चली जाती हैं और आए दिन सोशल मीडिया पर इन सब चीजों का वीडियो वायरल होते रहता है। अब अक्षरा सिंह का आजमगढ़ का ये वीडियो जो है वो रविवार का है और अब सोशल मीडिया पर इस बात को लेकर के खूब भौकाली काटा जा रहा है, खूब बताया जा रहा है कि अक्षरा सिंह जब स्टेज पर जाती हैं तो बवाल हो जाता है और लोग जो है वो ला मतलब जूता चप्पल इत्यादि तमाम चीजें जो है फेंकना शुरू कर देते हैं। अब आप अक्षरा सिंह के स्टेज प्रोग्राम को कैसे देखते हैं और आपको क्या लगता है कि जो अक्षरा सिंह के स्टेज शो में हुआ ये होना चाहिए था या नहीं? अपनी राय कमेंट करके हम तक भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।